श्री शिवाय नमस्तुभ्यम साथियों, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब? स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। जानते हैं आप क्यों महिलाओं को लक्ष्मी कहा जाता है? क्योंकि घर को घर बनाने की आधारशिला महिलाओं पर ही होती है। जिस घर में महिलाएं नहीं होती वह घर सिर्फ एक मकान बनकर रह जाता है। सारे भले ही पुरुष कितना भी कमाकर आपके पास ला दे, उसको किस तरीके से मैनेज करना है, किस तरीके से खर्च करना है और कहाँ बचाना है, ये महिलाएं ही जानती हैं। हम क्या नहीं करते, हम महिलाएं घर का कार्य ही नहीं करती, साथ ही पूरा मैनेजमेंट संभालती हैं। पुरुषों को तो सिर्फ लाके देना होता है, संभालना हम महिलाओं को ही होता है। महिलाएं अपने जीवन में बहुत सारी ऐसी क्रियाएं करती हैं, ऐसी बातें करती हैं जिससे वो किस तरीके से धन बचा सके और उनको जगह-जगह इन्वेस्ट करने की कोशिश करती हैं कि हम ज़्यादा से ज़्यादा हमारे धन का अच्छा उपयोग हो, हम अच्छे से खर्च कर सकें और बचा भी सकें। ऐसा क्या किया जाए? इसलिए हम यह कह सकते हैं कि हाँ, महिलाएं ही लक्ष्मी का रूप होती हैं। महिलाएं ही वो शक्ति है, वो दुर्गा का रूप है कि जब समय आता है हम दुर्गा भी बन जाते हैं और जब समय आता है हम लक्ष्मी का रूप धारण कर लेते हैं, अन्नपूर्णा बन जाते हैं। हमारे बिना कभी भी कोई घर घर नहीं बन सकता। सिर्फ एक मकान जिसमें पुरुष खा सकता है, बैठ सकता है, सो सकता है, लेकिन कभी उसको व्यवस्थित नहीं कर सकता है। दोस्तों, हम महिलाएं ही हैं जो ये छोटे-छोटे उपाय करके हमारे घर को सुख और समृद्धि कारक बनाते हैं, समृद्धि घर में लाते हैं, धन संपदा बढ़ाते हैं। साथ ही यह चाहते हैं कि कोई भी अनिष्ट हमारे घर में ना हो, कोई भी नकारात्मक ऊर्जा हमारे घर में प्रवेश ना करे, हमारे बच्चे स्वस्थ रहें, अच्छी पढ़ाई करें, हमारे पति का कारोबार अच्छा चले। यदि नौकरी में है वह तो उनका नौकरी में अच्छी नौकरी करें वह। आज मैं अपने इस वीडियो में ऐसे कुछ उपाय बताऊंगी जो महिलाएं ही कर सकती हैं और इस उपायों को करने से, इन उपायों को यदि हम कर लेते हैं तो हमारे घर में साक्षात लक्ष्मी का वास हो जाता है और घर में रहने वाले का दुर्भाग्य सदा सदा के लिए समाप्त हो जाता है। यदि हम रात को सोने से पहले ये उपाय कर लेते हैं तो हमारे घर में कोई कमी नहीं होगी और घर के सभी सदस्य स्वस्थ, शांत एवं सौभाग्यशाली रहेंगे।
यदि कोई हमसे सूर्यास्त ढलने के बाद यदि कोई बाहर का व्यक्ति दूध या दही मांगे तो हमें कभी भी नहीं देना चाहिए। ऐसा करने से हमारे घर की लक्ष्मी दूसरे के घर चली जाती है। साथ ही ये आप अवश्य ध्यान रखें, आप अपना रूटीन बना लें, रोजाना का ये नियम बना लें कि आप रसोई के झूठे बर्तन कभी भी रात को ना रखें। यदि आपके यहाँ काम वाली आती है, बाई आती है, तो आप वह झूठे बर्तनों को धोकर रख सकते हैं, दूसरे दिन बाई साफ कर सकती है और इससे नहीं तो अपने घर की वैभव, संपन्नता और शांति चली जाती है। साथ ही हर नारी को इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि वह सोने से पहले कभी भी बाल ना खोले। यह बहुत अनिष्ट कारक क्रिया होती है। दोस्तों, अब मैं आपको एक ऐसा उपाय बताने जा रही हूँ जिससे आपके घर में सकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश होगा और यदि नकारात्मक ऊर्जा आपके घर में है तो वह बाहर निकल जाएगी। आप सप्ताह में एक बार रात को सोने से पहले घर के सभी कमरों में थोड़ा-थोड़ा लगभग 100 ग्राम से 250 ग्राम तक कमरे के साइज के हिसाब से सेंधा नमक अथवा काला नमक एक अखबार के ऊपर रखकर फर्श पर रख दें। सुबह उठते ही बिना किसी से बात किए हुए इस नमक को इकट्ठा करें। यानी आप समझ गए होंगे, आपको सुबह उठना है सबसे पहले। आप भले ही रोज़ लेट भी उठते हो तो उस दिन आपको सुबह जल्दी उठना है और वह नमक समेट कर इकट्ठा कर लें और पास के किसी भी नाले में या नली में फेंक आएँ। इससे घर की समस्त नकारात्मक ऊर्जा बाहर निकलकर सकारात्मक ऊर्जा आती है। और यदि किसी ने कुछ आपके घर में करके रखा हो तो वह भी सदा के लिए समाप्त हो जाता है। साथ ही लक्ष्मी का प्रवेश आ जा हो शुरू हो जाता है। दोस्तों, साथ ही आप यह अवश्य ध्यान रखें कि आप रात्रि में जब सोने के लिए जाएं तो झाड़ू को दक्षिण पश्चिम कोने में छिपा कर रख दें। इससे आपके घर की लक्ष्मी आपके घर ही रहेगी और सदा के लिए आपके घर में स्थिर हो जाएगी। आप ये सारे कार्य करें। हम एक महिला हैं तो हमको ये कार्य अवश्य करना चाहिए, क्योंकि हम ही चाहते हैं कि हमारे घर में हमेशा अन्नपूर्णा का निवास बना रहे। आप अवश्य ये कार्य करें, विश्वास रखकर, श्रद्धा रखकर। आप पर और आपके पूरे परिवार पर महालक्ष्मी की कृपा हमेशा बनी रहे। ओम नमः शिवाय।